नामाज का दोस्तों बाहर दुनिया का सब से तीजिस डवलप होने वाला देश अनुमान लगाया जा रहे कि 2035 तो भाहत एक डवलप सेटी के रूप में देखा जाएगा क्योंकि भाहत में कई सारे मेगा प्रोजेक्ट अरबनाईजिशन टाउंसी प्रोजेक्ट इंडर्स्टरिल हव फ्यूचर सिटी प्रोजेक्ट जैसी बहुत सारे इंफ्रेस्ट्रक्चर बनाए जारी है जिसका असर 2035 के बाद की एकोनौमी देखनों को मिल सकती है अभी फिलाल भाहत में कई सेक्टर्स पर बड़े बड़े इंफ्रेस्ट्रक्चर बनाए जारे है बट फिलाल आज की इस वीडियो में हम सिर्फ और सिप भाहत में आने वाले कुछ फ्यूचर सिटी के बारे में डिस्कस करेंगे जो पूरी तरह से गिरिंफिल्ट और मॉड से बनका त्यार हो जाना है तो चलिए वीडियो को पूरा देखना वीडियो अच्छा लगे तो फ्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन प्रेस करें कोई भी कोशन और क्वायर्स के लिए आप में इस्टेग्राम पर फॉलो कर सकते हैं लि रखे गई थी और आज इस सिटी की चर्चा देश-वी-देश में भी होने लगी है क्योंकि जिस तरह से अमरावती प्लैन सिटी परफॉर्म कर रहे है अनमाल लगा जा रहा कि 2025 तक बनका तयार कर लिया जाएगा बट मुझे नहीं लगता कि 2025 तक पूरे तरह से बनका तयार किया जाना है आगले यह 25 तक जरूर बनका तयार के जाना है 치कने जाना है वह से यह 25 तक बनका पर प्वोकस कहरें करें सिंग्वैपूर के तरह विक्सित किया रहा जिसे दियां किया थैトिइनिय परफॉर्ड ऑर प्रफॉजड को एरिया में दव्लय जाना है वहीं इस पोजेक्ट की सबसे खास बात है कि सेंटर में 250 मिटर हाइट की एक कॉनिकल रूप को बनाया जारा जो काफी एट्रेक्टिव है वहीं अगर बजट की बात करूं तो तक्रिबन 553 बिलियन रूपीज है जो 2025 तक कम्पिट होने की उमीद है अब देखते हैं क पूरे सिटी को 25,000 हेक्टेर लेंड में डवलप किया जा रहा है जिसमें बात की सबसे बड़ी एयरपोर्ट जीवर एयरपोर्ट भी सामिल है वहीं इंटरनेशनल एस्टीडियम को भी प्रपोस्ट किया गया है और नौयड़ा फिल्मिक सिटी को भी इस फ्यूचर सिटी मे सामिल किया जाना है वहीं इस पोजेक को एक एकोनॉमिक हब के रूप में त्यार किया जाना है जिसमें मत्हुरा विरंदाबन और आगरा भी सामिल है अगर मैं इस पोजेक को बात करूं तो इसमें हैटेस कोईडोर भी डवलप किया जाएगा जिसमें मत्हुरा विरंदाब सिटी एक बहुत ही वहतरिन सिटी के रूप में दुनिया के सामने आएगी क्योंकि इसकी जो लोकेशन है वह काफी डिमांडेड है और यहां पर इन्वेश्टर बहुत ही जादा और बहुत ही जल्दी आने के चांसे हैं ऐसे में अभी इस पर काफी तेजी से काम भी हो रहा है कहना कहीं से भी स्थीक नहीं होगा फिलाल हम पोजयक्स पर फोकस करते हैं तीसरा हमारा फ्यूचर सिटी अविध्या मॉडल टाउन हां जी दोस्तों पूरे सिटी को रिलिजियस और टूरिजम के एसपेक्ट से इसे पूरी तरसे वेदिक पिंस्ट्रल के रूप में बनाया जाना जिसमें काफी सारे एडवांस इंफ्रस्ट्रक्ट्चर बहुत ही उची उची बिल्डिंग एक से एरपोर्ट और लवे स्टेशन को यहां पर बनाया जाना अभी यहां पर भी काफी तेजी से काम हो रहा है बट यह सारे इंफ्रस्ट्रक्ट्चर को रूप लेने में मंदिर को दोज़ा तक का टाइम लग सकता है वहीं ध्याराम मंदिर को दोज़ा तेह तक कंप्यूट होने की खवर आती रहती है अब देखना काफी इंपॉर्टन होगा कि यह ध्याराम मंदिर कब तक बनकर तयार होती है कितना सच है कितना जूटा कैसे आने वारे टाइम म इस मंदिर पर इसर को बनाए जाना है फिला नम बढ़ते है नेक्स प्रोजेक्ट के वर जिसका नाम है धॉलेरा इसमार्चिटी हां जी दोस्तों धॉलेरा इसमार्चिटी अब तक अब सभी ने इसके बारे में जरूर सुन ले होगा क्योंकि यह भात की सबसे से छे टाइम्स गुना बड़ा होगा जाब बुले ट्रेंस टुएल रेंड एक्सप्रेस वे सैडेड इस्ट्रीट इंटरनेशनल डॉलेरा एरपोर्ट मेट्रो पोर्स एलेक्टिव वेकर सित्यादी को यहां पर चलाया जाना निर्मान किया जाना वहीं अगर इस पोजेक् एहां के लिए जन इचाने चर् Qatar इया को रीवर फ्रेंड के रूप में तयार किया जाना जो पूरी तरह से एको प्रेंडली भी होगी इस पूरे को तीन मंतिया ऺंश्रम निर्मान किया जाना जो दिल्ली मुंबे इंडुस्टीयल कोईडिर छूरी चीज बनाया जारा है पह से बुले ट्रेन इत्यादी को बनाया जाना फिलालम बरते नेक्स प्रोजेक्ट की वो जिसका नाव है नभी मुंबए हांजी दोस्तों नभी मुंबए एक बहुत ही वहतनी ब्यूटिफुल फ्लाइन सिटी में से एक है जिसमें अलग अलग टाउंसी प्रोजेक्ट है हर को फ्रेंडली के रूप में बनाया जाना है इस प्रोजेक्ट को अगर में बात करूं तो यहां पर इंटरनेशनल इर्फोटेक्स पार्क बनाया जाना है मिलिनियम बिजनस पार्क को बनाया जाना है हाड़वेर पार्क को बनाया जाना है स्पेशल एकोनॉमिक जॉंस को बन लगा जा रहा है कि 2035 से 40 तक पूरी तरह से बनकर त्यार कर लिया जाएगा अब देखते हैं यह पोजेक कब ते बनकर त्यार होती है फिला लंब बढ़ते हैं नेक्स पोजेक की और इसका नाम है गिप्ट सीटी हां जी दोस्तों गुजरात इंटरनेशनल फाइनेक टैक सीट राइजस बिल्डिंग स्पोर्स कंप्लेक्स इत्यादी का निर्मान के जाना है वहीं सीटी को सभी modern ट्रांसफोर्सेजन स्वेधाय से लेस होगी जैसे कि एयरपोर्ट से कनेक्शन होगा पोर्ट से कनेक्शन होगा नेशनल हाइवेज होगी एलेक्ट्रिक बसे और मैट्रो को यहाँ पर चलाया जाना है वही हमारा नेक्स्ट प्रोजेक्ट है निव गुडगां फ्यूचर सेटी हां जी दोस्तों जिसे ग्लोबल सेटी के नाम से भी जाना जाएगा रिपोर्स के अनुसार ग्लोबल सेटी को एक हजार एकड़ में तूबे बिजनस पे के अधार पर वही हर्याना के मुखमंतरी का कहना है कि इस पूरे सेटी को टूरिजम को देखते हुए दूबे के तरज पर बनाए जाना है के भी दिसेंट में इस प्रोजेक्ट को लॉंच की गई है अब देखते हैं कब तक बनकर तयार होती है और वहीं हमारा नेक्स प्रोजेक्ट है न बहुत ही वहत्रिन सीटी के रूप में दुनिया के सामने आगी भाद की दो सबसे बड़ी सीटी एक नवी मुंबे और एक नॉर्थ वेंगलो जिसे पूरी तरह से अभी इन्वेस्टर्स यहां पे इन्वेस्ट कर रहे हैं और बहुत ही बड़ी-बड़ी हाय राइस को बना है और फिलाग आज का सबसे अंतिम प्रोजेक्ट है हमारा ड्रिम सीटी प्रोजेक्ट हां जी दो जिसे डायमन रिसेजन मस्टायल सीटी के नाम से भी जाना जाता है यह बहुत का एक अपकमिंग बिजनस डिस्टिक के रूप में देखा जा रहा है जो गुजरात के सूर्द सीटी में 2000 एकर जमीन पर कर्षोड के पास बनाया जा रहा है प्लाइन सीटी जो पूरी तर से मॉडर्न इंफ्रस्ट्रक्ट्चर के साथ लेस होगी देखते हैं यह सारे प्रोजेक्ट कब तक बनका तयार होंगे यह सारे प्रोजेक्ट अभी प्रोजेक्ट है जिस कोशन और क्वारिस पूछना हो तो आप में इस्टेग्राम पर पूछ सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखाए ज़रूर पूछें तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं पेंड करते हैं जय हिंद्द